ओम परमात्मने नमः। इस अध्याय के दूसरे श्लोक के पूर्वार्ध में भगवान ने ज्ञान योग और कर्म योग दोनों को परम कल्याण करने वाले बताया। उसकी व्याख्या अब आगे के दो श्लोकों में करते हैं। तो सांख्य योगो पृथग्वालाः प्रवदन्ति न पंडिताः एकमप्यास्थितः सम्य गोभर्योर्विन्दते फलम। अर्थात सांख्य योगौ पृथुवाला प्रवदन्ति न पंडिता। इसी अध्याय के पहले श्लोक में अर्जुन ने कर्मों का स्वरूप से त्याग करके तत्वदर्शी महापुरुष के पास जाकर ज्ञान प्राप्त करने के साधन को कर्म संन्यास नाम से कहा है। भगवान ने भी दूसरे श्लोक में अपने सिद्धांत की मुख्यता रखते हुए उसे संन्यास और कर्म संन्यास नाम से कहा है। अब उस साधन को भगवान यहां सांख्य नाम से कहते हैं। भगवान शरीर शरीरी के भेद का विचार करके स्वरूप में स्थित होने को सांख्य कहते हैं। भगवान के मत में संन्यास और सांख्य पर्यायवाची है, जिसमें कर्मों का स्वरूप से त्याग करने की आवश्यकता नहीं है। अर्जुन जिसे कर्म संन्यास नाम से कह रहे हैं, वह भी निसंदेह भगवान के द्वारा कहे सांख्य का ही एक अवान्तर भेद है। कारण गुरु से सुनकर भी साधक शरीर शरीरी के भेद का ही विचार करता है। वाला पद से भगवान यह कहते हैं कि आयु और बुद्धि में बड़े होकर भी जो सांख्य योग और कर्मयोग को अलग अलग फल वाले मानते हैं, वे बालक अर्थात बेसमझ ही हैं। तो जिन महापुरुषों ने सांख्य योग और कर्म योग के तत्व को ठीक ठीक समझा है, वे ही पंडित अर्थात बुद्धिमान हैं। वे लोग दोनों को अलग अलग फल वाले नहीं कहते, क्योंकि वे दोनों साधकों की प्रणालियों को न देखकर उन दोनों के वास्तविक परिणाम को देखते हैं। तो साधन प्रणाली को देखते हुए स्वयं भगवान ने तीसरे अध्याय के तीसरे श्लोक में सांख्य योग और कर्म योग को दो प्रकार साधन स्वीकार किया है। दोनों ही साधन प्रणाली तो अलग अलग हैं, पर साध्य अलग अलग नहीं है। तो एकमप्यास्थिता सम्यक उभरे योर्विदन्ते फलम। गीता में जगह जगह सांख्य योग कर्मयोग का परमात्मा प्राप्ति रूप फल एक ही बताया गया है। दोनों साधनों से अपने आप में परमात्मा तत्व का अनुभव होना बताया गया है।
कर्मयोगी के लिए परमात्मा की प्राप्ति बताई गई है और ज्ञान योगी के लिए परमात्मा की प्राप्ति बताई गई है। इस प्रकार भगवान के मत में दोनों साधन एक ही फल वाले हैं। इसके गूढ़ भाव में जो अन्य शास्त्रीय बातों को तो जानता है पर सांख्य योग और कर्मयोग के तत्व को गहराई से नहीं जानता, वह वास्तव में बालक अर्थात बेसमझ है। गीता भर में अविनाशी तत्व के फल शब्द इसी श्लोक में आया है। फल शब्द का अर्थ है परिणाम। कर्मयोग और ज्ञान योग दोनों साधनों से प्राप्त होने वाले तत्व को फल कहने का तात्पर्य है कि इन दोनों साधनों में मनुष्य का अपना उद्योग मुख्य है। ज्ञान योग में विवेक रूप उद्योग मुख्य है और कर्म योग में परहित की क्रिया रूप उद्योग मुख्य है। तो साधक का अपना उद्योग, परिश्रम, फल हो गया, इसलिए इसको फल कहा गया है। यह फल नष्ट होने वाला नहीं है। कर्मयोग तथा ज्ञान योग दोनों का फल आत्मज्ञान अथवा ब्रह्म ज्ञान है। तो कर्तव्य कर्म करना कर्मयोग है और कुछ न करना ज्ञान योग है। कुछ न करने से जिस तत्व की प्राप्ति होती है उसी तत्व की प्राप्ति कर्तव्य कर्म करने से हो जाती है। करना और न करना तो साधन है, और इनसे जिस तत्व की प्राप्ति होती है वो साध्य है। अतः चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं, कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखें। बोलो जय श्री कृष्णा।